दोस्तों जय मसीह की, परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आज का हमारा टॉपिक है यीशु ने ही सभी भगवानों को बनाया है। तो आज हम आपको बताएंगे हिन्दू धर्म और क्रिश्चियनिटी की तुलना करके कि क्यों प्रभु यीशु सभी के परमेश्वर हैं, जिसने इन सभी भगवानों को बनाया है। और आपको कुछ हिन्दू धर्म के कॉन्ट्रडिक्शंस यानी खंडन विरोधाभास को भी बताएंगे, जिससे कि आपका विश्वास पक्का हो जाएगा कि हिन्दू धर्म के जितने भी बनाए गए भगवान हैं सब झूठे हैं और सिर्फ यीशु मसीह सच्चे जीवित परमेश्वर हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने इसकी पार्ट वन प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको देख लीजिएगा, तभी आपको ये वाली वीडियो समझ में आएगी। तो पार्ट वन का आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा। तो चलिए प्रभु यीशु मसीह के नाम से शुरू करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, हिन्दू धर्म में जो परमेश्वर माने जाते हैं उनका नाम ब्राह्मण है, जिसने इनके सारे भगवानों को बनाया और जिनके ऊपर कोई नहीं। परंतु हिन्दू धर्म साबित कर दिया है कि ये भी बनाए गए भगवान हैं। और परेशानी तब होती है जब आप ज़बरदस्ती किसी को भी परमेश्वर बना देते हो। जैसे कि देवी भागवतम पुस्तक पाँच अध्याय एक कहता है, देवी है परमेश्वर, देवी ने सब कुछ बनाया, देवी के ऊपर कोई नहीं है। लेकिन भागवत गीता यह कहता है कि कृष्णा है परमेश्वर, कृष्णा ने सब कुछ बनाया, कृष्णा के ऊपर कोई नहीं। वैसे ही शिवा पुराना अध्याय आठ एक से छः पंक्ति भी यह कहता है कि शिवा है परमेश्वर, शिवा ने सब कुछ बनाया, शिवा के ऊपर कोई नहीं है। ऐसे ही विष्णु पुराना पुस्तक भी यह कहता है कि विष्णु है परमेश्वर, विष्णु ने सब कुछ बनाया और विष्णु के ऊपर कोई नहीं। और अगर वेद उपनिषद की बात की जाए तो वेद उपनिषद कहता है ब्राह्मण है परमेश्वर, ब्राह्मण ने सब कुछ बनाया, ब्राह्मण के ऊपर कोई नहीं है। यही है वे कॉन्ट्रडिक्शंस जो हिन्दू धर्म में हैं। किसी को ये नहीं पता कि आखिर परमेश्वर है कौन। अगर हमने देवी को माना तो उसने सभी अन्य ग्रंथों भगवानों को झूठा साबित किया, और अगर हमने भगवत गीता के कृष्णा को माना तो उसने भी अन्य सभी ग्रंथों भगवानों को झूठा साबित किया। और वैसे ही होता है सारे अन्य ग्रंथों के भगवानों के साथ भी। किसी को नहीं पता कि सच्चा परमेश्वर कौन है जिसने इन सभी को बनाया, वो कौन है। ग्रंथों के भगवानों के अनुसार सभी कहते हैं कि मैं हूँ परमेश्वर, किंतु उसको भी किसी और ने बनाया है। तो चलिए, वक्त आ गया है बाइबल और हिंदू धर्म की तुलना करने का। जैसा कि हमने बृहद आरण्यक उपनिषद में पढ़ा है, ब्राह्मण जो हिंदू धर्म के परमेश्वर है, जिसे वेद ने स्वीकृति दी है, उसे ब्रह्मांड ने बनाया है। और बाइबल क्या कहता है इस बारे में? बाइबल कहता है कि परमेश्वर ने ब्रह्मांड को बनाया है। अब सवाल ये है कि कौन है ये परमेश्वर, क्या नाम है इस परमेश्वर का? जब हम पढ़ते हैं यूहन्ना का पहला अध्याय, यहाँ पर बाइबल कहता है कि यीशु है उस परमेश्वर का नाम जिसने सब कुछ बनाया। और ताज्जुब की बात यह है कि यीशु को किसी ने नहीं बनाया। सब कुछ जो हम देखते हैं और जो नहीं देखते, उन सभी चीज़ों को परमेश्वर यीशु ने ही बनाया है। बाइबल में और भी कई ऐसे वचन हैं जो साबित करता है कि यीशु ही सच्चा परमेश्वर है, लेकिन आपकी शंका को दूर करने के लिए एक वचन ही काफ़ी है। प्रभु यीशु ने हिंदू धर्म के भगवान जैसे कि शिवा, विष्णु, ब्रह्मा, प्रजापति, राम, कृष्णा और ब्राह्मण को भी बनाया है। लेकिन दुर्भाग्य से जैसे जैसे समय बीतता गया, वैसे वैसे लोग सच्चे परमपिता सृष्टिकर्ता परमेश्वर को अस्वीकार करते गए और अलग-अलग प्रयोजनों के लिए अलग-अलग भगवान बनाते गए और उनको पूजते गए। आज भी लोग इन नश्वर निर्मित भगवानों को पूजते हैं और लोगों को भी धोखे में रखते हैं और कोई उन्हें सच्चा रास्ता नहीं दिखाना चाहता। इसलिए हम क्रिश्चियन जो सच्चे ईश्वर को जानते और मानते हैं, उन सभी लोगों का स्वागत करते हैं कि आइए सत्य को जानिए और मानिए। यीशु ही सर्वोच्च निर्माता, अनंत और सच्चा जीवित परमेश्वर है। आमीन।